इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप कैसे अपनी Z5 की एप से स्क्रीन कास्ट कर सकते हैं अपनी किसी भी Android TV में तो Z5 की एप्लिकेशन में कास्ट करने के लिए आपको सबसे पहले करना क्या है सबसे पहले अपने फोन में आप उसकी सेटिंग्स में चले जाएए तो फोन की सेटिंग्स में हम चले जाते हैं इसके बाद आपको connections में आना है और अब आपको यहाँ पर Wi-Fi दिखाई देगा Wi-Fi पर आ जाईए तो आप जैसे देख सकते हैं मैंने यहाँ पर वाइफाई connect कर रखा है इसी तरीके से आपको भी अपने घर का वाइफाई connect कर लेना है अपने फोन से ठीक है अब इसके बाद आपको अपनी टीवी में आना है और TV में आने के बाद आपको settings में जाना है और यहाँ पर भी आपको same wifi connect कर लेना है जो आपने अपने फोन में connect कर रखा हैった तो मेरे phone में यह wifi connect था तो इसे मैं connect कर लेता हून ठीक है? अब phone और TV दोनों में wifi connect होगया है तो अब आपको क्या करना है? अपने phone में आना है और यहाँ पर Z5 पर क्लिक करना है ठीक है और अब आप जो भी आपको cast करना है वो video select कर ले जैसे मैं इसे select कर लेता हूँ इस पर क्लिक कर लेता हूँ ठीक है तो यहाँ पर आपको तो यहाँ पर आपको ads आएंगे तो थुड़ी तर आपको wait कर लेना है और आपको ऊपर यहाँ पर cast का icon दिख जाएगा तो आपको इस पर क्लिक कर लेना है एक बार और यहाँ पर आपको दिख जाएगा आपकी TV का नाम और इसके बाद आप देख पाएंगे यह cast हो जाएगा आपके TV में और फोन में देखिए यह बंद हो गया है आप हटा भी देंगे तो यह फोन से हट जाएगा और TV में चालू हो जाएगा